हेलो एवरीवन, मैं हूं priya Pawar, welcome to my channel. दोस्तों सबसे पहले आप मेरे चैनल को लाइक share सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि न्यू वीडियोस हम आपके लिए लाते रहें। सो गाइज, आज हम बात करने वाले हैं karthikeya 2 movie के बारे में, जो उसके हाईलाइटिंग पॉइंट्स है, क्योंकि ये मूवी जो है हिट हुई है और इसका जो कंटेंट है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और ये किस वजह से हिट हुई है, इसके हाईलाइटिंग पॉइंट्स क्या है, आज हम ये जानेंगे गाइस। सो गाइस, सबसे पहले तो ये जो मूवी है तेलुगु डब है, पर इसको हिंदी में इस तरह से डबिंग किया गया है ना, तो काफ़ी ब्यूटीफुली इस मूवी को डब किया गया है। बहुत ही परफेक्शनिस्ट के साथ इस मूवी को डब किया गया है, मतलब कहीं भी मिस्टेक नहीं है। बहुत ही, अ, ज़बरदस्त तरीके से, जैसे कि मानो कि आप ये मूवी हिंदी में ही बना रहे हो, इस तरह से डब किया गया है। तो एक इसका जो ये पॉइंट है ना, वो बहुत ही इस मूवी को हिट करने में कामयाब रही है गाइस। सेकेंड पॉइंट ये है इस मूवी का कि इसी अगस्त में जो है बड़ी-बड़ी मूवीज रिलीज हुई थी, मतलब लाल सिंह चड्ढा और रक्षाबंधन, बट इन मूवी को पछाड़ते हुए karthikeya 2 आगे निकल गया, सुपर हिट हो गया और ये बाकी के मूवीज फ्लॉप हो गई। मतलब आप सोच सकते हो कि साउथ इंडस्ट्री की मूवियाँ क्या कमाल दिखाती है और अपना जादू यहाँ पे भी झलकाती है। तो बॉलीवुड को अभी उसकी, अ, जो सोच है अभी उस पर और ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है गाइज। अ, थर्ड पॉइंट इस मूवी में ये हाईलाइटिंग है, अ, कि जो क्लाइमैक्स में निखिल जो है वो एक कृष्णा जी के ऊपर स्पीच देता है। जो कृष्णा जी पे मिथ थे, माइथोलॉजी थी, वो एक्चुअली माइथोलॉजी नहीं थी, एक हिस्ट्री है जो उन्होंने छानबीन किया है और उन्होंने जो खोज निकाला है, अ, जो मिथ थे लोगों के दिमाग में, अ, उसको क्लियर किया है। वो हमारी परंपरा है, वो हमारी एक हिस्ट्री है, जो अनसुलझे रहस्य उन्होंने सुलझाया है, वो एक रहस्य बाहर आए हैं। तो कितना उसका पावरफुल इम्पैक्ट है हमारे भारत में, उसका कितना अच्छे से निर्माण हुआ है। 5000 साल पुराना जो मंदिर दिखाया गया है इस मूवी में और उसके जो रहस्य दिखाए गए हैं उसको, अ, माइथोलॉजी के नाम पे, मतलब, अ, जो भी अनकंसेप्शन थे लोगों के दिमाग में, वो सारे दूर होने के लिए इस मूवी ने बहुत ही ज़्यादा हेल्प किया है। सो गाइज, इस मूवी में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इस मूवी का कंटेंट है जो वाकई में ज़बरदस्त है, क्योंकि हम बहुत ही ज़्यादा मूवीज़ देखते हैं, सस्पेंस, थ्रिलर, हॉरर, ये सारे मूवीज़ देखते हैं, बट इस मूवी में जो हमारी हिस्ट्री के बारे में जो, अ, मिथ है, जो माइथोलॉजी है, माइथोलॉजी वर्सेस हिस्ट्री के बारे में इस मूवी में जो दिखाया गया है, वेद पुराण में, अ, कुछ चीज़ें हैं जो अनसुलझी है, उसको सुलझाने में किस तरह से मदद किया है। सो, इस मूवी में कृष्णा और द्वारका की जो स्टोरी हाईलाइटिंग की गई है, ये इस मूवी का मेन पॉइंट है गाइस। तो अनुपम खेर जी ने काफ़ी ब्यूटीफुली इस स्टोरी को प्रेजेंट किया है, तो उनके मुंह से, अ, ये द्वारका की स्टोरी अगर आप सुनेंगे मूवी में तो काफ़ी मज़ा आएगा गाइज। और जो इम्पोर्टेंस है इस मूवी के माध्यम से हमें पता चलेगी कि द्वारका कृष्णा जी के कितने सारे रहस्य हैं, कितने सारे ऐसी कहानियाँ हैं और कितने सारे ऐसे अनसुलझे अनटोल्ड ट्रुथ है जो हमने कभी नहीं जाने थे, वो इस मूवी में हमें जानने मिलेंगे। सो गाइज, karthikeya 2 ये मूवी बहुत ही सुपर डुपर हिट हो चुकी है, क्योंकि लोगों ने बहुत ही प्यार दिया है इस मूवी को और हमारे कृष्णा जी को द्वारका जी के जो, अ, दर्शन है इस मूवी के माध्यम से हमें हुए हैं। कुछ ऐसे स्टोरी सच्चाई अभी हमें जानने मिली है।
और इस मूवी ने कमाल कर दिखाया। निखिल जी का काम भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया था। तो ऑल ओवर इस मूवी में जिन्होंने भी जितने भी एफर्ट्स डाले हैं वो सब कुछ काम आ गया और ये मूवी सुपर हिट रही है। तो मैं ये मूवी देख के बहुत ही खुश हूँ। तो गाइज़ अभी तक आपने karthikeya 2 ये मूवी नहीं देखी है तो अभी किसका इंतज़ार कर रहे हो, जल्दी जाके देखिए और इस मूवी का मज़ा उठाइए। वेल गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye see you.